आज सुबह तक दिल्ली में टोटल 120 कोरोना के पेशेंट्स निकले हैं। सुबह के बाद से दोपहर में भी कुछ हैं, लेकिन उसका मैं अभी कई सारा उसका एनालिसिस चल रहा है, उसका वेरिफिकेशन चल रहा है। तो आज सुबह तक का ही मैं आपको सारा एनालिसिस बताता हूँ। 120 पॉजिटिव पेशेंट्स निकले हैं। टोटल 766 लोग दिल्ली के अस्पतालों में कोरोना की वजह से अभी एडमिट हैं। उन 766 लोगों में 112 पॉजिटिव पेशेंट्स हैं और बाकी लोग सस्पेक्ट्स हैं जिनकी जांच की जा रही है। 112 जो पेशेंट्स हैं उन 112 में से केवल एक वेंटिलेटर पे है, जो मैंने बताया था कल भी एक ही वेंटिलेटर पे था। दो ऑक्सीजन में हैं और 109 लोग स्टेबल हैं। तो हम मोटे-मोटे तौर पे कह सकते हैं 109 और वो दो ऑक्सीजन वाले भी आ, वो सेफ हैं। वेंटिलेटर वाले की भी हम उम्मीद करते हैं कि जल, जल्दी वो भी ठीक हो जाएंगे, लेकिन बाकी लोग अभी सेफ हैं। मरकज़ से जिन लोगों को निकाला गया था उसमें 536 लोगों को अस्पताल में एडमिट कराया गया है और 1810 लोगों को क्वारंटाइन में रखा गया, आइसोलेशन में रखा गया। तो टोटल 2346 लोगों को मरकज से रिहा कर निकाला गया था। 120 लोग टोटल जो अभी तक आए हैं उसमें 112 जैसे मैंने बताया अस्पताल में हैं, 5 लोगों को अस्पताल से छुट्टी मिल चुकी है, 2 लोगों की मौत हो चुकी है और एक व्यक्ति जो है वो सिंगापुर चले गए थे शुरू में। अब जो इम्पोर्टेंट चीज़ है समझने वाली ये कि क्या दिल्ली में कोरोना तेज़ी से फैलता जा रहा है, वो ये पता चलेगा कि जो एक आदमी है वो आगे कितने लोगों को इन्फेक्ट कर रहा है। 120 में से 49 लोग, 49 लोग ऐसे हैं जो विदेशों से आए थे, वहीं से कोरोना लेके आए थे। 24 लोग मरकज मस्जिद से निकले हैं। 29 ऐसे हैं जो कांटेक्ट में आए हैं, जो फॉरेन से लोग आए थे, उनके परिवार के लोग 29 लोग निकले हैं। इसको हम लोकल ट्रांसमिशन कहते हैं। लेकिन उनसे आगे नहीं फैला अभी कोरोना, तो कम्युनिटी ट्रांसमिशन में नहीं गया है। 18 लोगों की अभी और जांच चल रही है। तो अभी भी मैं यही कहूंगा कि अभी कोरोना दिल्ली में उस तरह से फैलने नहीं लगा है, स्थिति अभी नियंत्रण में नजर आती है। आज मैंने Doctors के साथ जो कोरोना के मरीजों की जांच कर रहे हैं, उन Doctors के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की थी, उनका शुक्रिया अदा किया था। आप सब लोगों की तरफ से मैंने दिल्ली के अपने सब लोगों की तरफ से, देश के लोगों की तरफ से मैंने उनका शुक्रिया अदा किया था, Doctors का, नर्सेज का, सफाई कर्मचारियों का, और भी जितने लोग वहाँ पे कोरोना के मरीजों की सेवा कर रहे हैं, वो बहुत बड़ा काम कर रहे हैं इस टाइम। इतनी खतरनाक बीमारी में उनके बीच में रह के उनकी सेवा करना बहुत बड़ी बात है। आप सब लोगों की तरफ से, पूरे देश के लोगों की तरफ से मैंने उनका शुक्रिया अदा किया था और उनको भरोसा दिलाया था कि उनके लिए और उनके परिवार के लिए जो भी बन पड़ेगा हम करेंगे। और आप लोगों की तरफ से मैंने Doctors को, नर्सेज को, सबको कहा है कि जैसे एक सिपाही बॉर्डर के ऊपर लड़ते हुए शहीद होता है, देश के लिए अपनी जान कुर्बान करता है, और दिल्ली सरकार ने की स्कीम है कि कोई भी अगर सिपाही शहीद होगा तो उसके परिवार को शहादत के बाद 1 करोड़ रुपए की सम्मान राशि दी जाती है। आज हमारे Doctors और नर्सेज जो हॉस्पिटल्स के अंदर फ्रंट लाइन में काम कर रहे हैं, कोरोना के मरीजों की सेवा कर रहे हैं, उनके बीच में रह के, वो किसी भी तरह से उस सिपाही से उनका काम कम नहीं है। तो मैंने उनको कहा कि उनके भी भगवान ना करे, अभी ऐसी स्थिति भी नज़र नहीं आ रही कि हम उस स्टेज में पहुँचे हैं, भगवान ना करे, भगवान करे हमारे सारे डॉक्टर स्वस्थ रहें, हमारी सारी नर्सें स्वस्थ रहें, हमारे सारे कर्मचारी स्वास्थ्य सेवाओं में जो कर्मचारी लगे हैं सभी स्वस्थ रहें, उनको कुछ ना हो। लेकिन अगर कभी कुछ ऐसा होता है, अगर कोई शहीद हो जाता है, तो उनकी शहादत के बाद उनके परिवार को भी सरकार की तौर से, मैंने आप लोगों की तरफ से उनको कहा है कि 1 करोड़ रुपए की सम्मान राशि उनके परिवार को दी जाएगी। उसमें चाहे टेम्पोररी एम्प्लॉय हो, चाहे परमानेंट एम्प्लॉय हो, चाहे कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय हो, चाहे सरकारी अस्पताल का हो, चाहे प्राइवेट अस्पताल का हो, सेवा सब लोग कर रहे हैं, कोई भी हो, उनके परिवार को 1 करोड़ की सम्मान राशि दी जाएगी।